मेरीन ड्राइव हम लोग बनाए हैं ना, वहाँ lalu जी के खटाल का गाय घूमता है। अब बाछी सत्रह महीना रहे तो चार हजार दो सौ सात, टोटल आठ हजार आठ सौ बत्तीस केवल आपके उप मुख्यमंत्री रहते हुए। तो उस समय जीभ में हलंत लग गया था, बोलिए नहीं निकल रहा था। तो पूर्णिया में तो एयरपोर्ट की स्वीकृति मिल चुकी है, ये को जी मांग कर रहे हैं। जमीन के अधिग्रहण का भी हो गया था, जमीन के अधिग्रहण में कुछ एक परेशानी थी जो एयरपोर्ट अथॉरिटी ने ये दिया था, उसका प्रस्ताव भी वहाँ भेज दिया गया था। क्या मांग कर रहे हैं झुनझुन ना?
केंद्रीय मंत्री के पास जा रहे हैं पूर्णिया के विकास के
अरे बेटा, वो केंद्रीय मंत्री, अभी आप पूर्णिया के मंत्री के केंद्रीय मंत्री के पास जा रहे हैं जी, मैंने घर खाना वाना बना लिए, अब खाना खाना है तो श्रेय लेने के लिए चले गए।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Cities, मैं हूं आपके साथ रोहित। आपको बता दें कि देखिए, नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव इन दिनों जिस तरीके से बिहार में लगातार पुल गिर रहा है, गिरते पुल को लेकर और बिहार में बढ़ते आपराधिक घटनाओं को लेकर हर दिन तेजस्वी यादव डाटा पेश कर रहे हैं, डाटा बता रहे हैं और बता रहे हैं कि यही है डबल इंजन सरकार की जंगल राज। मेरे साथ बातचीत करने के लिए जदयू के एमएलसी हैं नीरज कुमार जी। तेजस्वी यादव पर दिन डाटा पेश कर रहे हैं, बता रहे हैं कि यही है नीतीश जी और मोदी जी का जंगल राज।
कि माननीय तेजस्वी यादव जी बिहार में हैं कि देश में हैं कि विदेश में हैं, मैं नहीं जानता, लेकिन Twitter पर उपलब्ध हैं। Twitter बबुआ है तो स्वाभाविक रूप से मान्यवर तेजस्वी यादव जी झारखंड में भी पुल गिरा, तो आपका ज्ञान कैदखाना में कैद हो गया।
जी।
जो बिहार में ब्रिज गिरे हैं, मैं पूरा डिटेल रिपोर्ट नहीं जानता हूँ, लेकिन मैंने मीडिया में देखा है ब्रिटिश काल के समय बना हुआ ब्रिज या विधायक कोटा से, सांसद कोटा से बना हो या पंचायती राज से बना होगा, जिसमें आवागमन का कोई भी संकट लोगों को नहीं है, क्योंकि सड़कों का नेटवर्क हमने बिछा दिया है।
जी। हम्म।
अब सीवान के बारे में मुझे जानकारी मिली।
जी।
अरे आप तो ज़मीन लिखवाने वाले, आपको क्या जानने, आप क्या पीड़ा जानते हैं? किसानों के लिए सिंचाई के लिए जो नदी बर, बरसों बरस से सूखा था, वह नदी में पाँच फीट साढ़े पाँच फीट पानी आ गया, तो स्वाभाविक है किसानों को उसका लाभ मिला, लाभ मिल रहा है।
हम्म। हम्म।
और ऐसी स्थिति में छोटे छोटे पुलिया, पुल उसको नहीं कहिए, पुलिया टूट के गिर गए। अब इस संबंध में तो औपचारिक जांच होगी ना। तो सवाल यह उठता है तेजस्वी यादव जी कि आप कह रहे हैं कि सरकार क्या कर रही थी, तो आप झाल बजा रहे थे जब मंत्री थे आरडब्ल्यूडी के, सरकार में जब शामिल थे,
जी।
अरे मेंटेनेंस किसको कहते हैं, ये तो जानकारी नीतीश जी ने दिए। मेंटेनेंस पॉलिसी बनाए। आप चरवाहा विद्यालय चलाए थे तो मेंटेनेंस पॉलिसी बनाए थे। अब ब्रिटिश काल में कोई पुल अगर बना, जैसे आप मीडिया में अखबार में मैंने देखा है, तो ब्रिटिश काल के समय ना आपका जन्म हुआ था ना आपके पिताजी का जन्म हुआ था। भाई मुद्दों को उठाइए तो गंभीरता से उठाइए। हाँ, गांधी सेतु अगर टूट जाए तो यह चिंता का विषय है, चिंता यह भी है, लेकिन इस संबंध में सारे प्रशासनिक तंत्र को लगाया गया है। क्या कारण है पानी का जल स्राव ज़्यादा, जल जल का बहाव ज़्यादा हो गया या आखिरकार पानी की धार बदल गई, कुछ तो कारण रहा होगा। और इतने लंबे अरसे तक उसका मेंटेनेंस नहीं हुआ, यह भी एक कारण रहा होगा। तो तमाम तथ्यों की जांच है। अपराध पर ही बोल रहे हैं, लाज नहीं लगता है बोलने, लाज लाज नहीं लगता है बोलने में।
अपराध को लेकर भी रोज डाटा कर रहे हैं।
हालात तो आप लोगों ने यह पैदा कर दिया इस देश के अंदर में कि देश के संविधान की मूल आत्मा पर ही चोट कर रहे हैं। लोकतंत्र लोकलाज से चलता है तेजस्वी जी। अरविंद केजरीवाल आपके घटक दल के हैं, तो उनको सिखाए नहीं कि हमारे पिताजी को जब घोटाला में जेल जाना पड़ा था तो इस्तीफा देना पड़ा था। आज जेल के अंदर अरविंद केजरीवाल बैठकर सरकार चला रहे हैं। तो कल तो यही स्थिति पैदा करिएगा आप लोग कि जेल के अंदर कोई दुर्दांत अपराधी कल लोकसभा विधानसभा चुनाव जीत जाए, वो गृह मंत्री बन जाए, भारत का राज्य का गृह मंत्री बन जाए। और अपराध का हम मुख्यमंत्री पहले भी थे, आज भी हैं। Nitish Kumar जी मैं हूं, मैं हूं से लोग आश्वस्त रहते हैं कि अपराध होगा तो कार्रवाई होगी। जैसा खौफ का वातावरण आप उपस्थित कर रहे हैं, लग रहा जैसे कि जो मेरीन ड्राइव हम लोग बनाए हैं ना, वहाँ lalu जी के खटाल का गाय घूमता है अब बाछी। अरे भैया, आप जिस समय राज जिस समय थे सरकार में, आपको तो संपत्ति का लेखा जोखा याद है ना, हमको अपराध का भी लेखा जोखा याद रहता है। बी इक्कीस महीना सत्ता में जब आप रहे, चार हजार छः सौ पच्चीस हत्या हुई थी। क्यों नहीं जुबान खुला था तेजस्वी यादव?
जी।
और जब सत्रह महीना रहे तो चार हजार दो सौ सात, टोटल आठ हजार आठ सौ बत्तीस केवल आपके उप मुख्यमंत्री रहते हुए। तो उस समय जीभ में हलंत लग गया था, बोलिए नहीं निकल रहा था। और चोरी तो ऐसा घिना के बढ़ा था कि हम लोग परेशान हो गए थे। महागठबंधन से अलग होने का निर्णय इसलिए भी लिया, चोरी भाई इकतालीस हजार साठ इक्कीस महीना में, इस बार आए तो सत्तर हजार दो सौ छियासठ।
चोरी ज़्यादा बढ़ गया था।
हम बाबू चोरी बढ़ रहा है तो हटाओ, लगता है असर पड़ रहा है, भ्रष्टाचार का असर पड़ रहा है गवर्नेंस पर।
उस टाइम चुप थे, अभी तो पर दिन डाटा सोशल साइट पे डाल रहे हैं।
हाँ, तो उस दिन तो, तो हम तो चाहते हैं कि आठ हजार आठ सौ बत्तीस और एक लाख ग्यारह हजार चार तीन सौ सत्ताईस चोरी, ये दोनों के बारे में की गई कार्रवाई का ब्यौरा दीजिए, तब आलोचना करिए। उस समय भी मैं हूँ, आज भी मैं हूँ। उस समय भी कार्रवाई हम करते थे, आज भी कार्रवाई करते हैं। और आप अनर्गल प्रलाप बैठ के विदेश से कहाँ से ट्वीट करना है, कहीं नहीं, अब तो पता लगाएंगे, कोर्ट से परमिशन लेके गए कैसे चल गए, क्योंकि सब जांच का विषय है।
अच्छा, एक सवाल ये भी है कि निर्दलीय सांसद बने हैं Pappu Yadav पूर्णिया से, पूर्णिया के विकास के लिए लगातार केंद्रीय मंत्री से मिल रहे हैं, पूर्णिया में एयरपोर्ट की मांग कर रहे हैं। इससे पहले आप लोग के सांसद थे पूर्णिया में,
तो पूर्णिया में तो एयरपोर्ट की स्वीकृति मिल चुकी है, ये को जी मांग कर रहे हैं। जमीन के अधिग्रहण का भी हो गया था, जमीन के अधिग्रहण में कुछ एक परेशानी थी जो एयरपोर्ट अथॉरिटी ने यह दिया था, उसका प्रस्ताव भी दे, वहाँ भेज दिया गया था। ये क्या मांग कर रहे हैं झुनझुन ना?
केंद्रीय मंत्री के पास जा रहे हैं कि पूर्णिया के विकास कैसे हो।
अरे बताओ, केंद्रीय मंत्री, अभी आप पूर्णिया के मंत्री के, केंद्रीय मंत्री के पास जा रहे हैं जी, मैंने घर खाना वाना बना लिए, अब खाना खाना है तो श्रेय लेने के लिए चले गए। बिहार है Pappu Yadav जी, यहाँ जांच पड़ताल बहुत होता है, सब खाता खसरा नंबर जारी कर देंगे तुरंत, कब चिट्ठी गई कब क्या गया। तो एयरपोर्ट एयरपोर्ट आइए जाइए ना, शरीर भी आपका भारी है, स्वास्थ्य ठीक होगा। पटना से जब पकड़िएगा, बागडोगरा से पकड़िएगा, हड़बड़ाइए नहीं। पूर्णिया से तो एयरपोर्ट बनेगा ही, लेकिन पूर्णिया एयरपोर्ट का आपको श्रेय नहीं मिलना है, क्योंकि ना आपकी ना आपके मांग के अनुरूप उसकी स्वीकृति मिली, ना स्वीकृति के समय आपकी कोई भूमिका है, ना आप, हाँ पैसेंजर के रूप में आप जाइएगा तो उसमें तो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है ही, तो अधिकार आपको मिलेगा।
जी। एक सवाल ये भी है कि कल जिस तरीके से जदयू कोटे के मंत्री रत्नेश सदा है, उन्होंने एक बयान दिया और कहा कि अगर 24 के चुनाव में बीजेपी के साथ Nitish Kumar नहीं रहते तो बीजेपी बिहार में शून्य हो जाती।
अब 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 देखिए, रत्नेश सदा जी सीधा सपाटा आदमी है।
आप उनके बयान को कैसे देखते हैं? जी।
एनडीए गठबंधन माननीय Nitish Kumar जी के नेतृत्व में लड़ा, तीस सीट हम लोग सफलता प्राप्त किए। कोई बड़ा और कोई छोटा नहीं होता है। गठबंधन के घटक दल और आदरणीय प्रधानमंत्री जी लगातार इस बात को कहते रहे कि Nitish Kumar जी ने बिहार के विकास के रास्ते पर लाया, और भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष और उप मुख्यमंत्री माननीय सम्राट चौधरी और विजय सिन्हा जी ने भी कहा Nitish Kumar जी के नेतृत्व में ही दो हज़ार पच्चीस का चुनाव होगा।
जी
तो रत्नेश सदा जी के कहने का भावार्थ यही है कि गठबंधन है, अब थोड़ा उन्नीस बीस बोलने में हो जाता है, इसको इस रूप में नहीं लेना चाहिए गठबंधन में कोई दरार है, एकदम करार है, करार,
एकदम गठबंधन करार है,
एकदम करार, टनाटन है एकदम।
चलिए देखिए, मेरे साथ JDU MLC Neeraj Kumar जी थे। आपको बता दें कि जिस तरीके से लगातार तेजस्वी यादव पुल गिरने को लेकर डाटा जारी कर रहे हैं, आपराधिक घटनाओं को लेकर डाटा जारी कर रहे हैं, तेजस्वी यादव को जवाब दे रहे हैं। साथ ही साथ जिस तरीके से Pappu Yadav लगातार पूर्णिया को लेकर एक्टिव नजर आ रहे हैं, Pappu Yadav को भी जवाब दे रहे हैं। और क्या कुछ इनका कहना था, अपने तमाम चीज़ इस वीडियो में देखिए। बस इसी तरह की तमाम खबरों के साथ आप मेरे साथ जुड़े रहें। तब तक धन्यवाद।